तो चलिए aaj Ham banaenge बिहारी स्टाइल में spicy mutton curry, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही testi लगता है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम रितु और स्वागत करती हूँ the cook fast में। अगर Channel को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने डेढ़ के जी मटन में हमने ये एक के जी प्याज लिया है दोस्तों। प्याज को रफली काट लिया है इस तरह से, और एक के जी से कम है थोड़ा प्याज, तो प्याज अपने अनुसार रखिएगा, मतलब जितना मटन ले रहे हैं। और हमने चार लहसुन लिया था। अब जो मटन डेढ़ के जी लिए हैं उसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच हल्दी और थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे अच्छे से कोटिंग कर देंगे, मतलब इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप इस तरह से मटन बनाएंगे ना तो खाने में बहुत ही ज़्यादा testi लगेगा दोस्तों। तो आप मटन में हल्दी और नमक की कोटिंग ज़रूर करें। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक कढ़ाई लिया है और इसमें डालेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल में मटन बहुत ही ज़्यादा testi बनता है दोस्तों, तो आप ट्राई करें सरसों का तेल में ही बनाएं। और इसमें डालेंगे जीरा, लाल सूखा लाल मिर्च एक दो, तेज़पत्ता और पाँच छः लहसुन की कलियां डाल देंगे और इसे थोड़ा रोस्ट होने देंगे। इसके बाद डालेंगे प्याज। तो देखिए रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम प्याज में थोड़ा सा नमक डाल देंगे दोस्तों, ताकि प्याज थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए हमने नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक होने देते हैं। तो देखिए दो से तीन मिनट हो गया है और ये देखिए प्याज प्याज देखिए अच्छे से गल चुका है। तो हम इसे और अच्छे से पकाएंगे दोस्तों, इसके बाद ही मटन डालेंगे। तो चलिए दो मिनट के लिए और पकाते हैं। तो देखिए दो मिनट हो गया है और ये देखिए प्याज अच्छे से गल चुका है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए थोड़ा ब्राउन भी हो चुका है दोस्तों और ये काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए अब हम इसमें मटन डालेंगे, जो हमने कोटिंग करके मटन रखा था, और डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए तो इस तरह से एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे दोस्तों। अच्छे से भूनेंगे क्योंकि मटन जितना भूनेंगे उतना ही testi लगेगा। तो आप मटन को पहले तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लें, इसके बाद ही मसाला डालें दोस्तों। तो देखिए तीन से चार मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। तो आप अपने तीखा के अनुसार डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जो कि हरा मिर्च लाल हो गया था दोस्तों, तो कोई नहीं। अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भुनेंगे मटन को, ताकि मटन खाने में testi लगे। तो आप यहाँ पे ध्यान रखें कि मटन को ढककर तभी भुने जब मसाला डाल दें। तो पहले तीन से चार मिनट के लिए भुने, तब ढककर नहीं भुने दोस्तों। जब मसाला डालने के बाद ही ढककर भुने। तो आप इस तरह से मसाले डालने के बाद ढककर भुनेंगे तो खाने में बहुत ही ज़्यादा testi लगेगा दोस्तों। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए हमने तीन से चार मिनट के लिए ढककर अच्छे से भुना है। तो अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला।
गरम मसाला मटन में ज़रूर डालें, लास्ट में डालें दोस्तों, स्टार्टिंग में ना डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसे और भूनेंगे थोड़ा देर के लिए, क्योंकि हमने तीन से चार मिनट के लिए ढककर भूना था तो ये थोड़ा देर के लिए और भूनेंगे ऐसे ही। और ये देखिए तो देखिए हमारा मटन अच्छे से भून चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो देखिए हम इसमें डालेंगे पानी थोड़ा दोस्तों, क्योंकि हम ग्रेवी नहीं रखेंगे, ऐसे ही सूखा बनाएंगे दोस्तों। तो हमने एक गिलास पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से कुक होने देते हैं, क्योंकि मटन तो अच्छे से पहले से ही पक चुका था दोस्तों, मतलब थोड़ा, तो हम थोड़ा देर के लिए ही पकाएंगे। और ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। आप हमारे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। अब हम ऊपर से डाल देंगे धनिया की पत्ती और अच्छे से मिक्स कर दें। आप जब भी मटन बनाएं दोस्तों तो इसमें ज़्यादा ग्रेवी ना रखें, ऐसे ही सूखा बनाएं तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं एक प्लेट में। और ये देखिए, तो आप मेरे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।